नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं नवीन कुमार अपने चैनल लैंग्वेज ऑफ planets में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम चर्चा करने जा रहे हैं एक बहुत ही रोचक विषय पर कि हर इंसान अपना एक विशेष व्यक्तित्व लिए हुए होता है, हर इंसान का अपना एक अलग व्यवहार होता है। कुछ लोगों का व्यवहार अंतर्मुखी होता है, कुछ लोगों का व्यवहार मिलनसार होता है, कुछ लोगों का व्यवहार इधर की उधर बातें करने में ज़्यादा होता है। तो दोस्तों, ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसका प्रभाव सारी जिंदगी इंसान के ऊपर रहता है और अपने इसी व्यवहार की वजह से इंसान समाज में अपना स्थान बना पाता है। कितना गंभीर है या कितना चंचल है, मिलनसार है, तो उस व्यक्ति की गणना उसी वर्ग में होनी शुरू हो जाती है। दोस्तों, हमारा व्यवहार, हमारी पर्सनैलिटी, हमारा शरीर, हमारा व्यक्तित्व जो भी कुछ होता है, ये हमारी जन्म कुंडली के प्रथम भाव से, लग्न से देखा जाता है। और कुंडली के बारह भाव अर्थात प्रत्येक भाव तीस अंश का होता है। इसी तरह से बारह राशियां, प्रत्येक राशि तीस अंश की होती है। अब दोस्तों, हम बात यहां पर करते हैं कि यदि हम लग्न की बात करें तो लग्न एक से लेकर तीस अंश तक होता है। जब हमारा जन्म होता है उस समय लग्न में जो भी राशि उदय हो रही है और उस राशि का स्वामी हमारा लॉर्ड होता है, हमारे लग्न का स्वामी होता है। और जो राशि हमारे जन्म के समय पूरब दिशा में उदय हो रही होती है वो हमारा लग्न होता है। अब दोस्तों, मान के चलिए किसी बच्चे का जन्म होता है और उस समय आठ डिग्री आठ अंश तक वृश्चिक राशि आ पाई है लग्न में, तो उस बच्चे का जन्म आठ डिग्री का होगा, उसका लग्न आठ डिग्री का होगा। किसी व्यक्ति के जन्म के समय मान लीजिए वृष राशि पूरब दिशा में उदय हो रही है और वो 26 डिग्री पर है वृष राशि, और उस व्यक्ति का जन्म होता है, तो उस व्यक्ति का लग्न 26 डिग्री वृष राशि का होगा। तो इस तरह से लग्न का निर्धारण किया जाता है। जब 30 से ऊपर चला जाता है तो लग्न बदल जाता है।
तो दोस्तों, आपका जन्म, आपका जन्म के समय आपके लग्न में जो राशि है वो कितने डिग्री तक है, इसका इसका बहुत बड़ा प्रभाव आपके जीवन के ऊपर पड़ता है और हम उसे द्रेष्काण के रूप में विभाजित करके अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि आपके ऊपर किस द्रेष्काण का प्रभाव है। सबसे पहले तो दोस्तों समझते हैं कि द्रेष्काण होता क्या है। दोस्तों, जब हम एक राशि को तीन भागों में डिवाइड करते हैं, तीन भागों में हम एक राशि को बांटते हैं तो उसे द्रेष्काण कहते हैं। एक द्रेष्काण जो होता है वो 10 डिग्री का होता है, यानी एक राशि में तीन द्रेष्काण होते हैं तो राशि का तीसरा भाग 10 डिग्री का होता है। एक राशि में जो तीन द्रेष्काण होते हैं उसमें पहला द्रेष्काण जीरो से 10 अंश तक होता है, जिसे नारद द्रेष्काण के नाम से जानते हैं। इसी तरह से दूसरा द्रेष्काण 11 से 20 अंश तक होता है, जिसे हम अगस्त्य द्रेष्काण के नाम से जानते हैं। और तीसरा द्रेष्काण 21 से 30 अंश तक होता है, जिसे हम दुर्वासा द्रेष्काण के नाम से जानते हैं। अब दोस्तों, हम इस द्रेष्काण का आपको अर्थ समझाते हैं। आप इसके अर्थ को समझें और अपने दिमाग में इस चीज को फिट कर लें, जिससे आपको अपने लग्न को समझने में आसानी होगी। अगर आपका जन्म नारद द्रेष्काण अर्थात आपका लग्न जीरो से दस डिग्री के अंदर है तो आपका नारद द्रेष्काण है। इसके स्वामी नारद मुनि माने गए हैं। प्रथम द्रेष्काण अर्थात नारद द्रेष्काण में जन्म लेने वाला जातक ईश्वर में गहरी आस्था रखने वाला होता है, भ्रमणशील होता है, हर हर इंसान का भला चाहने वाला होता है, अस्थिरता बुद्धि वाला होता है और चंचल प्रकृति वाला होता है, मजाकिया स्वभाव, बुद्धिमान, सभी लोगों का हित करने की इच्छा रखने वाला, किसी भी तथ्य को और किसी भी खबर को, समाचार को दूर तक पहुंचाने वाला, दूसरों तक पहुंचाने वाला, बहुत संवेदनशील, घूमने घामने से अपने भाग्य को बनाने वाला, अर्थात घूमने घामने वाला, समाचार पत्र, दूरसंचार, कंप्यूटर, पर्यटन, प्रकाशन संबंधी कार्यों से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जुड़ा हुआ होता है। इस जातक में, ऐसे जातक में जो लोग नारद द्रेष्काण से जुड़े होते हैं, इनमें सेवा, भक्ति, निष्ठा और समर्पण की भावना विशेष रूप से देखने को मिलती है। और सही मायने में यदि बात की जाए तो ऐसे लोग जिनका नारद द्रेष्काण होता है, जिनका लग्न नारद द्रेष्काण में होता है, ऐसे लोग नारद मुनि की तरह व्यवहार करने वाले होते हैं। इसी तरह से दोस्तों दूसरा द्रेष्काण होता है अगस्त्य द्रेष्काण, अर्थात आपका लग्न यदि 11 से 20 डिग्री के बीच में है तो आप अगस्त्य द्रेष्काण के हैं। दोस्तों इस द्रेष्काण के स्वामी अगस्त्य मुनि माने गए हैं। दूसरे द्रेष्काण में जन्म लेने वाले लोग दृढ़ निश्चयी, श्रेष्ठ जनों एवं साधु संतों की सेवा करने वाले, परोपकारी, दृढ़ संकल्प, दृढ़ संकल्प शक्ति से युक्त, अत्यंत पराक्रमी और परिश्रमी होते हैं। ये लोग नीति के अनुसार आचरण करने वाले होते हैं, समस्त सुख साधनों से युक्त होते हैं। इनकी प्रकृति बहुत गंभीर होती है, अगस्त्य मुनि की तरह होती है, जिन्होंने लोक कल्याण की भावना से प्रेरित होकर आसुरी शक्तियों के संहार के लिए सदैव प्रयास किए। इस तरह की लक्ष्य की पूर्ति के लिए और रावण जैसे अत्याचारी राक्षस के विनाश हेतु अगस्त्य मुनि ने आदित्य हृदय स्तोत्र की रचना की, जिससे श्री रामचंद्र जी को प्रदान किया और रामचंद्र जी ने इसका प्रयोग अमोघ शस्त्र के रूप में किया। तो अगस्त्य द्रेष्काण वाले जो लोग होते हैं, ये लोग बहुत ही गंभीर प्रवृत्ति के और परोपकारी लोग होते हैं। अब बात करते हैं तीसरे द्रेष्काण की, यानी कि जिनका लग्न 21 से 30 अंश के बीच में है। दोस्तों इस द्रेष्काण के स्वामी दुर्वासा मुनि माने गए हैं। इस द्रेष्काण में जन्म लेने वाले जातक मुंहफट, क्रोधी, अभिमानी और धैर्य की कमी वाले होते हैं। ऐसे जातक कर्तव्यनिष्ठ होते हैं, नियमों का पालन करने वाले होते हैं, दूसरों की गलती को आसानी से क्षमा नहीं कर पाते और जल्दी उत्तेजित हो जाने वाले होते हैं। इनकी जो प्रवृत्ति होती है, जो इनके, इनका व्यवहार होता है, इनकी जल्द क्रोध आ जाने की जो स्थिति होती है, ये दुर्वासा मुनि की तरह से होती है। तो दोस्तों आप अपने लग्न को चेक करें, आपका लग्न जीरो से नौ, जीरो से दस के बीच में है, तो आप नारद द्रेष्काण के व्यक्ति हैं और आपका लग्न 11 से 20 के बीच में है तो आप अगस्त्य द्रेष्काण के व्यक्ति हैं और यदि आपका लग्न 21 से 30 के बीच में है तो आप दुर्वासा द्रेष्काण के व्यक्ति हैं। ये प्रभाव जीवन भर इंसान के ऊपर देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों, यदि आपके लग्न से जुड़ी हुई ये अद्भुत जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।